The next topic is Adult Sense and Puberty जो ट्रांसिशन पिरिड है चेंजिंग पिरिड है चैल्ड हुड से लेकर अडल्ट हुड तक उसी को बोलते हैं Adult Sense जो वाइस एड गल्स इस पिरिड से पास कर रहे होगे उनको बोलेंगे Adult Sense World Health Organization यानि की WHO ने Adults and Spirid को Define किया है कि जो period 10 to 19 years तक life में होगा उसको बोलेंगे Adults and Spirid Adults and Spirid में क्या होता है? Reproductive organs जो है male या female में वो maturity level पे पहुंच जाते हैं और function करना start कर देते हैं जो female है वो egg produce करना यानि की organ produce करना start कर देती है और male sperm produce करना start कर देते हैं जो other changes है breast size girls में and facial hair boys में यानने शुरू हो जाते हैं यह जो characteristics हैं यह boys and girls को differentiate करते हैं और इनको बोलते हैं scoundry sexual characteristics एक ऐसी stage जिसमें जिसमें scoundry sexual characteristics आने लग जाए हैं उस stage को बोलते हैं maturity state of maturity या puberty puberty की definition है जिसमें individual जो होगा वो sexually mature हो जाएगा और reproductive maturity पे पहुंच जाएगा फिर इसमें detail से बताया गया है boys and girls में puberty कैसे आती है first step physical change first point development of reproductive organs तो reproductive organs दोनों में ही बढ़ने शुरू हो जाएंगे होगी है boys में भी and girls में भी पर जो rate of growth है या लग लग होगा बड़ने शुरू हो जाएगी next is body hair poverty के during ही hair जो हैं armpits में आने शुरू हो जाएंगे public reason में ऐसे ही arms पे legs पे दोनों में ये आने शुरू हो जाएंगे boys and girls में voice में facial hair भी आने शुरू हो जाएंगे मुझ पे और दाड़ी पे भी और chest के भी बालाने शुरू हो जाएंगे next is change in voice voice box जो या लार्नेक्स इसको बोलते है वो increase होना start हो जाएगा poverty में जिससे voice change होना होना start हो जाएगी prominent का means होता है important ये important होता है voice में और जो enlarge voice box है ये एक lump की तरह दिखता है जिसको Adam's apple बोलते हैं figure में देख सकते हो आप और ये neck reason में होगा larger voice box के kind voice जो है इनकी वाज जो है ये भारी हो जाती है और जो girl से उनके नहीं होता तो उनकी तीखी वाज होती है जब initially size ये ने क्रीज होना शुरू हो जाएगा एडम से अपल का तो बोईस की वाज जो है ये crack या break होनी start हो जाती है पर थोड़ी time बाद ये normal हो जाती है next is increased activity of sweat and oil glands poverty में sweat और oil glands जो बोड़ी में होंगे ये जादी active हो जाएगे और sweating पसीनना जादा आना शुरू हो जाएगा जो increased activity होगी oil glands से उसके current पिंपलाने शुरू हो जाएगे next is maturity menstrual cycle जो cycle है एक produce करना और release करना mature ova का साथ में ही change लाना और जो टेरस में इसको बोलते हैं menstrual cycle जो start है इसका ये पताता है हमें कि girls जो है वो अब baby produce करने के capable हो गई है following जो है ये sequence है जो menstrual cycle में होते हैं first of all जो पिटिट्री ग्लांड है वो एक हर्मोन सेक्रेट करती है जो कंट्रोल करता है ओवेरिस को कि वो mature ova को release करें जो दो ओवेरिस होंगी ये एक को produce करेंगी या ova को produce करेंगी और 28 days के बाद एक ova को produce होगा जो process है कि mature ova का release होना एक ova के साथ है इसको बोलते हैं ovulation ova को है ये दो important hormone release करती है estrogen और pro estrogen ये changes कर देते हैं जो रेटिस की lining में और prepare कर देते हैं ladies को pregnancy के लिए the ovum जो होगा ये इपनी journey स्टार्ट करेगा फिलोपियन ट्यूब से नीचे आके अगर ovum fertilize नहीं होता sperm के थूँ तो ये dead हो जाएगा और disintegrate मतलब लग-लग होना शुरू हो जाएगा और hormone level भी फिर कम हो जाएगा next जो lining uterus की होगी वो breakdown होनी start हो जाएगी और बिल्कुल हट जाएगी साथ में ही blood का loss होगा इस phase को 4-6 days लगते हैं और इसको menstrual period कहते हैं या menstruation बोलते हैं जो next menstruation होगी वो करीब 28 days के बाद होगी अगर कोई fertilization नहीं होती इस period तक तो इस table में next सारा बताया हुआ है ये changes बताता है जो menstrual cycle में होंगे जो adults and girls का first menstruation होगा उसको बोलेंगे मैंने रेक एंड उसको usually occur 10-15 year की age में होगा जब जब woman बड़ी होती जाएगी उसकी reproduce करने के यानि के baby को पैदा करने के जो capacity है वो खतम होती जाएगी और ये बार में बिल्कुल खतम हो जाएगी जब बिल्कुल बच्चा पैदा करने के capacity खतम हो जाएगी उसको बोलते हैं मैंना पोस और यूसली 45-55 years की age में होती है ये चीज ये देख सकते हो आप कि डेस में first one to five days में क्या होगा lining जो होगी ये shed होगी ये जड़ेगी next second जो period होगा six to twelve day का इसमें new age जो होगा जो होगा थर्ड 13 14 15 day में क्या होगा evolution होगी और fourth ये सारा ही है और ओवम जो होगा travel करेगा जो टेरस तक और dice हो जाएगा अगर fertilize नहीं होगा ये तो